आज के समय पे हर कोई उठके सबसे पहले कुछ गलतिया कर देता है जो की सास्त्र में वर्जित बताई आईए आईए पंडिक्चे से आनते हैं कि उठते से कौन सा कार करना चाहिए सुभा का समय याने दिन की सुरुवात जिसका जैसा उठने का समय है वो अपने दिन की सुरुवात करता है इस दिन की सुरुवात हमारी ऐसी होना चाहिए जिससे हमारा सारा दिन पूरा समय सकारत्मक बावों से अच्छे विचारों से भरा रहे खुशियों भरा दिन रहे इस मैं सबसे पहले व्यक्ति देखता है कि मैं कितनी बज़े उठा, इसलिए हमें उठ्टे से ही समय ना देखते हुए, उठ्टे से ही हमारे इश्टिके दर्षन करना चाहिए, कोई-कोई लोग तो बंद घड़ी देखते हैं, यदि हमारे घर में छतीकरस्त बंद घड़ी है, त उसे हटा देना चाहिए, और अच्छी घड़ी, ऐसी घड़ी जिसमें अच्छे से समय जरस्ता हो, ऐसी घड़ी पेश्में, दूसरी बात, उठ्टे से ही कही लोग अपना चेहरा देखते ही, मैं कैसा दिख रहा हूँ, दिन की सुरुवात में हमें हमारे इश्टिके दर्षन होना चाहिए, हमारे हातों में सभी देवताओं का वात होता है सुबह सुबह, इसलिए सुबह उठ्टे से ही हमारे हातों के दर्षन करें, अपना चेहरा अपनी परच्छाई ना देखें, उसके बाद कई लोग उठ्टे से ही जिनके कारिय में लग जाते हैं, और क जन भी देखना पड़े, जुठे बरतन ना देखना पड़े, कोई ऐसा कारी करे, पेड़ कोधों में पानी डालने का, उसके बाद में हम घर के बरतनों की सुरुवात करें, उसके बाद में कई लोग अपने आपका विशलेशन करने लग जाते हैं, कि आज क्या करना है, शुर उसके बाद दिन के सुरुवात करें, जितना अच्छा आपकी सुभा रहेगी, उतना अच्छा आपका पूरा दिन रहेगा, इसलिए यह प्रयास करें, कि हम सुभा उप्तेने के बाद में इश्वर से जुड़े, भगवान से जुड़े, अपने भविश्य के लिए हमें क् करें इस प्रकार से भी हम अपने दिन के सुभात करेंगे तो हमारा दिन हमारा जीवन बहुत अच्छा जाएगा